नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आप लोगों का हमारे आचार जागिंद्र मिस्रा चैनल पर दोस्तों आज का ये जो जोतिस का कारकरम है मकर रासी के लिए बहुत खास है मकर रासी का अगस्त दोजार चोबिस का मंथले प्रेडक्शन यानि कि अगस्त दोजार चोबिस मकर राशी के लिए कैशा रहेगा संपोर जानकारी सब कुछ बताऊंगा आपका स्वास्त कैशा रहेगा सिक्षा आपकी कैशी रहेगी पढ़ाई लिखाई अगस्त के महिने में कैशा रहेगी प्रेम, प्यार कैशा रहेगा ब्यापार, कारोबार, बिजनेस कैशे रहेगा बैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन कैशे रहेगा भाग कितना साथ देगा नोकरी कैशी रहेगी, केडियर कैशे रहेगा सब कुछ बताएंगे क्या फल मिलेगा आपको अगस्त के महिने में क्या साथानी बरतनी है और दोस्तों अन्त में बताऊंगा एक महित्पुन उपाय जो आपके लिए काफी स्रेष्ट रहेगा तो चलिए अब सुरुआत करते हैं मकर राशी अगस्त दोजार चोविस कैशे रहेगा दोस्तों ये कारक्रम आपके जन्म की राशी चन्राशी पर अधारी थे और अगर आपको अपनी राशी का नाम नहीं पता है तो अपनी अक्षर की अधार पर भी ये वीडियो देख सकते हैं चलिए आप जान लेते हैं अगस्त दोजार चोविस में जब शुरू होगा तो ग्रहों की पोजीशन क्या होगी तो मकर राश्कत को आपके राशी के स्वामी शन्यदेव आपके दूसरे भाव पर कुम राशी में गोचर करेंगे पूरे महीने अगस्त के महीने में राहु मीन में रहेंगे तीसरे भाव पर केतू रहेंगे कन्या में यानि के आपके भाग भाव पर शूर्देव करक राशी में रहेंगे और 17 अगस्त को ये शिंग राशी में जाएंगे मंगल बिर्षब राशी में रहेंगे आपके पंचम भाव पर और 27 अगस्त को ये आपके छटे भाव पे चले जाएंगे बुद्ध शिंग राशी में रहेंगे ये वक्री हो जाएंगे 6 अगस्त को देवगुरु ब्रिहश्पत भी पंचम भाव पे रहेंगे और मंगल के साथ यूती बनेगे शुक्र शिंग राशी में और 25 अगस्त को कन्या में चले जाएंगे आपके भाग भाव पे अब आपको बड़े धियान से सुनना और समझना है मंगल राश्पत को सबसे पहले जानेंगे आपके स्वास्त के बारे में स्वास्त आपका कैसा रहेगा तो देखें मंकर राश्कत को आपके राश्रिक स्वामी शनिदेव दोसरे भाव पे हैं तो स्वास्त से related कोई समस्या problem नहीं रहेगी स्वास्त आपका ठीक रहेगा family में भी स्वास्त से related कोई दिक्कत नहीं रहेगी यानि कि आप लोगों के health में बढ़िया रहेगा कोई दिक्कत नहीं रहेगी बस आपको खान पीन की चीज़ों में ध्यान रकना है बस आपको अपने दाहिने आख में प्रोब्लम जरूर आएगी आपको दाहिने आख क्योंकि शरीदेव एक पापिग रहे हैं थोड़ा सा दाहिनी आख में प्रोब्लम आ सकती है फिर पहले से प्रोब्लम थी थोड़ा सा इलाजों में खर्च हो सकता है आख कही आप जा कर दिखा सकते हैं तो थोड़ी सी आत्रा भी बनेगि य Extra को भी बड़ी चीजे आपके जीवन में नहीं होगी इस चीज को आप नोट कर लीजे, बात करें, परहाई लिखाई कैसे रहेगी, विद्ध्यारतियों के लिए कैसे रहेगा, तो पंचम भाव होता है, परहाई लिखाई का, पंचमेस जो होते हैं, शुक्र ग्रह, और ये, यहाँ पर अश्टम भाव पे कहे हुए हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पर परहाई में आपको दिक्कत हो सकती है, यानि कि जो आप बड़े संस्था में दाकला लेना चाह रहे थे, मन पसंच यह जगह पर, वो आपके जीवन में ना हो, इन चीजों से थोड़ा ध्यान रखे, तो आपको क्या करना है, थोड़ा वेट कर लेना है, पच्चीस अगस्त के बाद आपका ये काम हो जाएगा, यानि बड़े संस्था में दाकला लेना, कोई, यानि कि जैसे आप बिदेश जाकर एड़िशन लेना चाहते हैं, या फिर आप यहीं पर कहीं अच्छी स्कूल में जोईन करना चाहते हैं, तो पच्चीस अगस्त के बाद करें ठीक रहे लेकिन बस admission है, आपको थोड़ा सा ध्यान करें कि पच्चीस अगस्त के बाद ही करना है, बाकि आपको परहाई पर कोई दिक्कत नहीं है कि बस आप मेहनत करते रहें, लाब होगा, बस जो परेशानी पहले थी वो अब नहीं होगी, यानि कि अच्छा खासा आपको लाब मि हैं, पंची में इस तो थोड़ा सा आपको 25 अगस्त अपने पार्टनर से कहा सुनी, बात, भीवाद, मत बेद, या छोटी-छोटी बातों को लेकर मत बेद होना, थोड़े जिद्धी किसम के हो सकते हैं, थोड़ा ध्यान रखनों का 25 अगस्त के बाद चीजे सब सामान हो ज चेंडिंग ना हो, तनाव ना हो, तनाव की विज़े से रिष्टे खराब भी हो सकते हैं, मनमुटाओ हो सकता है, थोड़ा से धियान रखेगा, अब बात करें, मेरिज लाइफ की आपका बैवाहिक जीवन कैसर हैगा, आगस्त दोजार चोबिस में, तो मकर राजकत्मों मेरिज लाइफ का, सब्तम भाव यानि कि आपके जीवन साथी के बारे में देखा जाता है, तो यहाँ पर देखे, आपको सब्तम भाव पे सूर देवी बैठे हुए हैं, शूर एक तेज किस्म के, जिनका ताप यानि कि नहीं सा सकता कोई, तो यह बैठे हुए हैं, तो यह पार्टनर को बार बार यानि कि आप अच्छा नहीं लगेगा, थोड़ा सा धियान रखना है, यानि आपके अंदर इसमें थोड़ा सा क्रोध, गुसल, टाइप करियो, फिर मेत्व, कांची तो रहेंगे, साथी साथ कुछ काम ऐसे कि जो मनमानी तरीके से कराना, यह आपके पार्टनर को पसंद नहीं होगा, हला कि चीज़ें ठीक कोई खास दिक्कत नहीं होगी, बैवाईक जीवन में उतार चरहा उड़ाएगा, लेकिन आपके लिए कोई बड़ा दिक्कत नहीं होगा, बस काम को आप सही डंग से करेंगे, तो काफी लाबदायक रहेगा, और ची यहाँ पर आपको चुकि उनका प्रभाव, उनकी जो गोचर है वो पहले ही भाव, यहनी आपके सब्तम और अश्टम पर हैं, तो अश्टम से सब्तम पर आजाएंगे वक्री होकर तो थोड़ा सा भागी में कमीतों जरूर देखने को मिलेगी, अच्छा खासा जो काम जो ब ब्यापार की बात करें, नौकरी में तो आपको सफलता मिलेगी, नौकरी में आपको पदुनत होगी, सब कुछ होगा नई जो मिलेगी, लिकिन भागी में तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है, और ब्यापार में आपको लाब होगा, ब्यापार में आपको चारत तीजिसे लोटर शट्रा से दोरी बना रखें, शेर मार्केट में पहले से किया है, तो लाव होगा, व्यापार में रुकावटे जो थी धीरे-धीरे दूर होगी, लेकिन बस आपको अपने काम पर लगे रहना है, यानि कि किसी के कहने पर कहीं वेश्ट भी नहीं करना है, पार्टनर मे डिशीजन लेंगे घर परिबार में, समाज मानसमान प्राप्त होगा, मानसिक चिंताओं से मुक्ते मिलेगी, राजनितिक मसले हलोंगे, कोई महतपूर कार पूरा होगा अगस्त के महिने में, जो आपके लिए लाबदाय करेगा, संतान की प्राप्ती भी होगी, तो ये था दोस्तों आपके लिए और उपाय की बात करें, तो देखे, मकर राजकत को आपको ओम सम्सने चराय नमेश मंतर का जाप करना है पूरे महिने, और शनी बार के दिन, पीपल के नीचे आप एक मुठी काले तिल और एक मुठी काली उरद, अपने सर से तीन बार उल्टे बार क पीपल की जड़ पे डाल की आना है, तीन बार परित्रमा करना है, और सनी बार के दिन, शूर उरशी पहले पीपल का दर्सन करना है, शनी देव के इस्तरोत का जाप करें, और सनी बार के दिन, काली वस्तों ना खरीदे, ये उपाय करेंगे, तो लाब जरूर मेलेगा, तो